नमस्कार बहुत जरूरी है करिगे मैं आपका स्वागत है मैं हूँ विशाल यादो और आज एक बहुत ही महत्वपून मुद्दे पर हम बात करने के लिए हाँ खटा हुए हैं ये विशाय इसलिए भी महत्वपून है क्योंकि कई सालों से ये लडाई जारी है जी हाँ ये ल पाचीत हुई काग्जों पे कई चीजे आएं लेकिन सम्वेलेन दूर ही रहा आज इस पर एक्सपर्ट के तोर पर हमारे साथ कई लोग मौजूद है मैं सबसे पहले उनको गलिफ के लिए धन्यवाद देता हूँ कि वह आए मैं आपका परिचे भी कराता हूँ कॉंग्रेस आपका इब बहुत स्वागत है जनता कॉंग्रेस से हमारे बीच में भगवनु नायक जी आपका इब बहुत-बहुत स्वागत है शिक्षा कर्मियों की तरफ से अपनी बात रखने के लिए दूबेजी है शिक्षा कमूर्चा से है और करमचारी संग के वरिष्ट कर्मचार प्रवाइब देश्ट के लीडर हैं हमारे बीच में अनिल श्रीवास्तों जी आपको भूट-बहुत स्वागत है सबसे पहले मेरा सवाल चुकि यह मामला शिक्षाकर्मी उसे जुड़ा हुआ है तो विवेग जी सबसे पहले मेरा सवाल आप से यह है कि क्या करण है कि बार ब अब जब व्यदेश का गठन हुआ उसके बाद 2003 का जो मांग पत्र आया था भाजपा की तबसे जो गोस्टा वादा किया गया था अभी वर्तमान जो करिशिती है उसमें हमने कुछ समय पहले ही पंदर दिव सी आंदूलन किया आंदूलन खतम होने के बाद सरकार के द्वारा हमारे वांगो पर विचार के लिए कमिटी बनाई गई कमिटी के लिए हम सहमा दिसके नीट है क्योंकि पहले जो बाइस कमिटी बनी है उसका कोई हैसला हमारे पर्च में नहीं आया है और उस कमिटी की रिपोर्ट सारजनिक भी नहीं होई इसी लिए हम कमिटी का विरोध करते तत्कालिम को इस्वीटियो में अगर देखें तो मद्रदेस में सवीलियां की घोसना हो चुकी है विधान सबाब पटल पे इसकी बात रखी जा चुके है इसलिए जो सवेधानिक दिक्कत की बात सरकार अभी तक करते आ रही थी वह यह साफ करती है यह बात की वह जूटी बात थी और सवीलियां के पीछे कोई सवीलियां दिक्कत नहीं है सब्सक्राइब अब परकार अगर चाहे कि तो सब्सक्राइब करता है और उसी कि हम मांग रखे हैं बार बार वगी मदधदेश में जिस तरह से मुख्यमंत्री ने घोषना की तो आपको नहीं लगता कि हर काम मदधदेश में जो होता है उसके बाद 36 कर्ण में पिशी काम को फॉलो किया जा कि यह परंपरा को तोड़ना चाहिए ऐसा क्यों कि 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 करने के बाद हम करें क्या ऐसी शुरुवाद नहीं हो सकती हम नान्दुलंकिया उसका भाजपा सरकार यहां पे तत्कालीन जो सरकार है वह भोस्ना करती और उसका पालन धिर्मद्वरेस करता हम हमेसा पीछे जो चले हम हमारे पास मौका था हम आगे जा सकते यह गोस्ना यहां हो सकती थी उसके बाद अगर उन्होंने घोस्ना कर दी है तो फिर यहां घोस्ना करने में दिक्कत क्या है यहां बार बर कमेटी बार बैठके आप देखिए मैं आपका भ्यान एक चीज की और आपिश्कान समय सीक्ति स्ञारप वाल अलुए घृष् कि आपने जिस तरह से विवेक जी की बात सुनी यह 1997 में यह मामला कॉंग्रेस की ही सरकार का था 1997 में जब कॉंग्रेस ने सरकार थी तो उन्होंने प्लान किया था कि यह गाओं गाओं तक पंचायतों के माध्यम से पंचायत में शिक्षा कर्मियों की नियुक्ति करके गाओं तक शिक्षा कर्मियों की नियुक्ति की जाए और गाओं में जो माहो ले शिक्षा क इसके बाद परिवर्तन होते चले गए लेकिन शक्षाकर्मियों को जो हक मिलना चाहिए था वो नहीं मिला अब लंबे समय से बीजेपी की सरकार है मदब्रदेश में भी और चतीजगार में भी मदब्रदेश में चुकि मुख्यमंत्री ने सीधे घोशना कर दी है आपको नही फ्रुदेश थे एक तो शेच्षित बेरोजगार देना दूसरादाव में स rely सेच्षा का परसाद करना उस समय इनका निमिती करल इसलिए समभुआ अथा या निमित भरती और इसलिए समल नीथी कि उसलें बजट वहत कम गवा करता था आप याद होगा जब हमारा राज्य बना था तो हमारा पहला बजट था लगभग साड़े तीन जार करोड का अब वो बजट बढ़ते हो गया है लगभग 90,000 करोड से 80,000 करोड संथिंग है तो मेरा कहना यह है कि जब 35,000 करोड में हम नहीं दे पाए तो अब सरकार एक लाख करोड रुपे को बजट माकर क्यों देना नहीं चाहती 2003 में मुझे याद है मुख्यमंत्री जी ने कहा था और गोशा पत्र मेरी गड़ी वभी रखा हुआ है कि हम साथ दिन के अंदर जिस दिन हमारी सरकार बनेगी साथ दिन के अंदर समीलियन कर देंगे उसके बाद सिक्षकर में वितना हमारे जो कहरत मिल्कुल सही बात है कि 2008 के चुनाओं में एक नया जुम्ला उच्छाला गया कि 20-20 प्रत्सत सिक्षकों का समीलियन हर वर्ष होगा इस तरीके से 5 साल में 7 प्रत्सत समीलियन हो जाएगा और सिक्षकों ने एक बाद फिर से सरकार पर भरुसा जटाया था 2013 में क्या हुआ था फिर किसी को पताने की जरुवत नहीं है तो सब मिला के बाद ये है कि तारीक में तारीक तारीक में तारीक में बिली लेकिन इंसाफ कभी नहीं मिला 22 कमिटिया बन चुके हैं तेश्शी कमिटी है और मेरे बहुत अच्छी बात कह रह रहा थे कि ये कमिटी जो माननी मुख्य मंत्री के दरदेश पर बनती है और प्रदेश के मुख्य सचिव उसकी अगवाई करते हैं वो जी एक समय सीमा एक टाइम फ्रेम में काम नहीं कर पाती है तो ऐसी सरकार को बने रहने का क्या औचित्त है ये मेरी समस्य पर है लेकिन एक बाद ज फोड़ी भी यदी नितिकता है इंसानियत है अपने किये गए वादों को निभाने के लिए मन में सदिक्षा है तो सिक्षा करभियों का सम्मीरिन उसी तरज को होना चाहिए जैसा कि मत्रदेश में हुआ है मैं आपको एक बहुती महत्वपूर्ण एक बात बताना की कोश्च करता हूँ ये इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि लगातार सरकार आर्बी आई से करज ले रही है इसके पहले भी सरकार ने 6,000 करोड रुपे का करज लिया था अभी 500 करोड रुपे का करज लेने के लिए सरकार खड़ी है अर्बी आई के बास में 500 करोड की पती भूतिया निलामी होंगी सरकार ये कर्ज योजनाओं को देखते हुए लेती है लेकिन कहीं न कहीं इसका उपयोग शिक्षाकर्मियों के लिए भी किया जा सकता है शिक्षाकर्मी भी सरकार का एक हैस्सा है उनकी संख्या कडिव एक लाक सिज़ार अस्मान में है जो दुरस्त वांचयल में कारग भी कर रहे हैं बहुत दुखनी सिती है कि सिख्षा जैसे इच्छे से जुड़े हो वैक्ति जो समाने सिख्षाक कार करता है चाहे उसायख सिख्षाक हो चाहे वैक्षाता हो चाहे अन्य सभी कार्यों करते हैं यहां तक ही पेपर का विलिशन भी करते हैं आप हर मामले में तो मानते हो कि आप इतके बराबर हो और काम लेंगे फिर वेतन के मामले में आप ऐसा क्यों सोचते हो कि वेतन मन अलग-अलग आपने जब पूरु में सरकार थी छट्टेगाराजी बना था पचास राव सिच्छा कर्मियों ने जईस तम्चोप में अठारा घंटे जो हैं चक्कार राम किया था हमारे राइकुस है कि जागरुप बिठायक बिजमोहन जी अगरवाल जी आये थे और रात के 11 बजनों में घोस्रा किया था विपश्च्छे निता नंकुमा से आई जी आये थे और हमारे बच्चों को आस्वासन दिया था कि हमारी सरकार आई तो हम एक दिन के अंदर जो हमकी मां पुरी करेंगे फिर धानसवा चुनावाया उसमें घोस्रा अपत में उलेक किया गया थिच्च्छा कर्मियों को कि हम सभी लेंग करेंगे यह हमारे छत्य गड़े माधी पुत्र है भाई बड़ा दुल्भाक साब कहना पड़ रहा है और पुरे देश के त्यास में आजया दिके बाद मैंने कहीं नहीं जाना किसी कर्णचैनली कर तक खा बढ़ा हो या विधायक और साथा का बढ़ा हो या राजिपार या राजपती का बड़ा हो तो जंता की अदालत में नहीं जाना पड़ा लेकिन में जाने बेजन, हमारे सीच्छा के भी जंता की अदालत में गए मेडिया के, हमारे आधरणी, हमासु दिवेडी, आवइश्अ संफातार की जगा है कि ऐयाजी ने नहीं Papa को स्मझंवें नहीं तहरा है मुझाँ सिकार कि कि इनकी मुझाइज है और इनको भी सवान सच्च्चा के समय मान मिलना भी सब्सक्राइब क Sü Kath mínimo दया की सिखे कर उनको पे सब्सक्राइब कर hustle परी सरते थी और ये सरते कांसार की भती किया गया था तो सुप्रीम को टिंगें कहा सरकार कोई उपर अरुप लगाया कि सिच्छे दुरों निगारों का तो ची समझी साजिस के तहर आप उनका आतिक सोसर कर रहे हैं उसकी मजबूरी का उसके इसके बावजूद भी यह यह फ सिक्षा कर्मियों के साथ निया आएगी बात नहीं हुई भगरू नाइक जी आप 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 क्या देखते हैं क्योंकि आप जिस पार्टी से बिलॉंग करते हैं चातीजर जनता कॉंगरेस से उसकी उसके मुख्यमंतरी पहले रहे हैं यहां पर प्रतम मुख्यमंतरी आजी ज जब कॉंडेसी सरकार थी उस वक्त प्रदेश में जो बजट था लगभग साथ हजार करोड़ का था उसमें संभाव भी था नहीं राचे के घठन हुआ था और आज प्रदेश में लगभग 90 हजार करोड़ का बजट है और 36 में 14 साल में आम आदमी के जीवन में परिवर्तन हो ऐसा कोई भी काम 36 रड़की भारती जन्ता पार्टी के सरकार ने नहीं किया जो सरकार सुप्य वेड़ा में आम आदमी को पानी तर नहीं पिला पारी है वहां पर वो डैलेसिस प्लान लगाने की बात करते हैं वो सिख्षा कर्मियों के संभीलन को देख धोगा है मैं तो स सुदूर ग्रामी रंचलों में वनांचल में धूर नक्सरी छेतरों में जहां करके हमारे बच्चों को पढ़ा रहे जटी रड़ के भविस्ते की नहीं हमाता है इनके साथ समान काम का जो समान व्यत्म जो मानी सुप्रीम कोट में 2016 में इसका अधेश दिया स्पशलूप से विवेग जी आज आपको इनकी परेशानिया दिख रही है अजी जोगी जी सब सरकार में थे तब उनके कारिकाल में पचास हजार लोगों ने चक्का जाम किया है तब यह समस्यां क्यों नहीं देखी गई मेरा मेरा सवाल विवेग दी ये जो स्थीतियां परिस्थीतियां बन रही है बार बार यह पहले ही बताया कि नहीं निराज का विधन हुआ था प्रदेश को बनाया गया और उन्होंने उनके कारेकाल में जो काम किया मैं समझता हूं उसको आग तक फालो करें इनके पास पही भी नहीं हो जना नहीं है क्योंकि बजट की कमी की वज़े से काम नहीं हो पाया आज तो सत्रे जार असी जार नप्य हजार करूर का आज बजट है उसके आप किस तरह से देखते हैं क्योंकि आप उस कारेकाल के गवाह हैं क्या ने नहीं हो सकता था उस समय भी किसी भी समस्या को हल करने के दो तरीके होते हैं एक तो हम बैठ कर आपस में संधाता करने बाकित से और दूसरा दौर होता है द्रमन का आज से सोला साल पहले क्या हुआ तब वनुन आपको नहीं पता है मुझे पता है साथ ही अपना अर्मित्र जहां दुबई जी शाह पूटके चलते हैं सिक्षा कर्मी आज भी तांगे से साथ पुड़े नहीं है मैं बताओं आपको होटलों से निकाल कर लाजों से निकाल कर धरम साला से निकाल कर आधे कब्ले में सब्ड़कों पर नंगे करके पीटा गया था पंडाल उखाड लिये गये थे समाजब्त कर इसे तो दोर दमन कहें वर्फ और हम्ने देखा है परूश है तो सबीक्रा की कोशिस करता है कि खड़ियाली यासुए अभी तक कहाूतों में पढ़ा था अव दखाइभए दे रहा है सिक्षा-कर मीं वर्ग जो आज ते हमसे नाराश था उसके पीछे कही न कहीं ये बज़ें थी लेकिन जोगी जी के कांग्रेस से बाहर जाने के बाद हमारा मंता भी बड़ा स्वस्थ है कि सिक्षा कर्मिय की जो जायक मांगे है वो प्रत्मित्य कधर पर पूरी होनी चाहिए हमारी सरकार आएगी तो हम इसको प्रत्मित्य कधर पर पूरा करेंगे जैसा कि आर्पे शिंग जी ने कहा विवेट जी कांग्रेस का तो ये प्रामिस हो गया है कि वो आपकी मांगे पूरी करेंगे लेकिन आपको क्या लगता है ये जिस तरह से प्रामिस इसके पहले भी हुए है आपको कितना विश्वास है कि कभी इनकी सरकार आई तो यह सब चीजे होंगी आपकी जो इस्थिती है वो वैसी नहीं रहेगी कि लोग तंत्र ने जो हमको हत्यार दिया है चुनाओ के समय जो हम अपना मद्दान की रूपे प्रेयोग करते हैं उसका प्रेयोग हम आने वाले समय में करते रहें हमेशा से रहा है कि जब चुनाओ आता है तो सिच्छा तर्मी अपना मद्द एक जुट होकर देते हैं उसको हम बार बने के का भी चुनाओ दूर है लेकिन उससे पहले में सबसे महत्पूर मुद्दा जिसको हम बार बन उठा खूब दिये गए उसका लाग क्यों नहीं मिलेगा मैं आपको बता रहा हूं आदेश देखिए कैसे हमानों पर लागुत्य लाता है आप इधार करते हैं अभी तक आपने खर्मान जानी तरके रखा हुआ है कि जब हम 30 दिन अपनी सेवाएं दे लेते हैं तो हमें पंचायक सचीव और सरपंच से हस्ताक्षा करना पड़ता है आप देखें कि बड़ी विडम्पना है कि एक सिक्षब जो इतनी हाइफाइट डिवी लेकर वहां पर नौबरी करने जा रहा है जो मार्श्टर डिवी लेता है जो बीएड करता है उससे हम सरपंच और सचीव से पहले हस सब्सक्राइब करने जानी हुआ क्या यह अधिकार नहीं है आपके ऑफिस पर प्राइवेट कर्मचारी होते होंगे उनके सांथ इस्तिती नहीं होती पांस दिन दस दिन का लेट समझ में आता है तिन-ती महीने चर्चर महीने आवंटन नहीं आना हमने आपको सेवाए दी सर महीने बाद जब हमें वेतन मिलता है तो मीडिया के सुर्ख्या बनती है इनी सब समस्याओं को हमारे लिए कोई स्थानंत्रण नीती नहीं है हमारे परिवार में करकल कोई घता हो जाता है तो उसकी अगर मानलो मेरी देश लाती तो मेरी पतनी कल जब नौकरी के मांगने जा दो मधिजा चीज बताता हूं आपको मैं अध्या नौकास पूरे प्रदेश पे तरवचारि यह इस्तिती है कि दो वर्ष के लिए अध्या नौकास दिया जाता है जहां पर सरकार उन्हें पेमेंट रती है सिक्षा करमियों के मामले में यह है कि वह कहता है कि आप दो साल के कैसे पढ़ाएगा यह सब इस्थित्या है इसी लिए हम सभी लें दिमांग कर रहें और इसी लिए हम सभी दिमांग के टिके हुए हैं समाज को भी यह समझना जरूरी है कि आंदोलन सिख्छा कर्मियों का सौप नहीं है हम भी चाहते हैं कि प्रॉपर हम स्कूल में पढ़ा है क्या समाज की मिलादी नहीं बनती कि वह हमारे साथ खड़े और यह बोले कि इनको समय पर वेतन कीजिए कभी भी सिक्षागर्मियों के उपर कोई भी कारवाई की क्या आज भी आप एक उधारन बता दीजे कोई भी कि हमने उसके लिए अंदोलन किया होगी इस फेक्ति के उ गलत हो रहा है तो उसके लिए स्वतंत हैं आपने गलत भरती की अगर नीती गलत थी तो उसके बीची मिला लेकिन शिक्षा कर्मियों पर यह भी आरोप लगे हैं कि पिछली बार जब उन्होंने अपनी हर्ताल की तो वह किसी समझोते के तहत उन्होंने खत्म कर रही हमारी क लिए सरिक्षा रही है तो महीं तहर थी हमितिक्यों करते छुम ही कि अंदूलं कर ग διαучी सरकार में अबहीं कि सर्कार के लिए कि आप क्या का हैंगे यह जिस तरह से हर्ताल रुकवाई गई थी आपको नहीं लगता कि कहीं न कहीं इसमें कोई एक बड़ा प्रेशर रहा होगा देख़िये निताओ पर कितना दौबा होगा मैंने अपने जीवन में पहली बार देखा कि एक दिर्वाचीत सरकार जो अपने आपको सम्वेदन सीव भूरने का दंब भी भरती है वो महिलाओं के लिए सोचाले बंद करा देती है ताकि हमारी माताएं और बेहने सोचाले के इस्तमान ना कर सके ऐसी सरकार को क्या करेंगे हम आपको बता दे कि हमने इस पूरे बहस में बीजेपी की तरफ से भी अपना पक्ष रखने के लिए एक प्रतिनीदी को कहा था लेकिन वो जन्संपर की आत्रा के व्यस्त होने के कारण वो हमारे बीच में नहीं है मैं आपको हमारे बीच में अभी वरिष पत्रकार हैं उनसे इस बात में में आपसे मिलवाना चाहता हूं रामुतार तिवारी जी हमारे साथ इस बहस में जूड़ चुक है, मेरे आपसे ये सवाल है, कि सरकार वादे तो करती है, लेकिन निभाती क्यों नहीं है। पर लागू नहीं किया है। उसमें इस समझने के लिए चीजों को समझना पड़ेगा, इसमें वैभारी पक्ष को समझना पड़ेगा, कि ठीक है सरकार ने वादा कर दिया, वादा करते हुए सरकार ने दो चीजों को ध्यान दी रखा, कि इसमें तक्निकी रूप से प्रसासनि तकलीप क्या-क्या जाएगी तरकार ने वादा किया मंसा उसकी रही हो अच्छी रही हो ये कर सकती हो मगर इसमें जो सिच्छा कर्मी हैं और मुल सिच्छक हैं उन दोनों के सेट अप जो है सेट अप मंजूर नहीं है और सेट अप के प्रमुशन नहीं मिल पाएंगे एक बात दूसरी बात अगर सिख्षा कर्मियों को उसी के समान वेतन दिया गया तो सरकार के सामने एक भारी आर्थिक संकट आएगी इस आर्थिक संकट को किस तरह हल करेगी ये सरकार को देखना पड़ेगा इसको समझना पड़ेगा कि अजी सिख्षा कर्मियों को नीमित करने का फैसला किया है उसके बात उल्जणे उनके सामने भी इसी तरह के आई है क्योंकि एक दिन की प्रक्रिया नहीं है इसमें काफी समय लगेगा और दिर्ण इच्छा सकती लगेगा और आर्थिक संसाधन काफी जुटाने होंगे तो इसको लेकर सरकार को पूरी तरह से गंबीरता से और दिर्ण इच्छा सकती से अगर करेगा तो तभी हो पाएगा अन् सबसे अच्छी होनी चाहिए वो सिच्छा में सुधार कहीं देखने को नहीं देगा तिवारी जी ने बहुत अच्छी बात की इसी आर्थिक व्यवस्ता एक धांचे की जो बात इनों जो उठाई में आपको एक बहुत ही रोचक आंकड़ा बताना चाहता हूं कि पिछले ज बातार क्रोड करूड करता अपनी मंगों को लेकर अंदोरन करते हैं कोटवार अपनी मंगों का अंदोलोन करतें हैं लेकिन नatीजे कुछ नहीं निकलते हैं लगता है। और कर्णचारी की इस पर भ्रोसा करें जो राजितिक जब सरकार चलाते हैं जो रुक सत्ता में बैठे हैं वो वादा करते हैं सत्ता आने के बाद उसे बुल जाते हैं चाहे वो कर्णचारी का मामला हो चाहे हिसान को बुनस देने का मामला हो और भी मामले हो तो ऐसे कार से जो सरकार है सरकार के पती जनता का विश्वास सीजा तूट रहा है और कोई सरकार पर भ्रोसा नहीं करेगा कि इनके वादा जह से घुश्रा पत्र भी जो है वो उच्छलावा है दूसरे बागे और भी विकटी स्री है कि सिच्छा कर्मी का मामला हो यह अगन बड़े का मामला हो इनको तीन-टीन में होलियो दिवाली में तंखानी मिलती आद भी हमारे इन वर्कों को साथ लाक अन्चारी हैं उनको तीन महां से तंखानी मिले और सबसे बड़ी बात है कि करीब 30 लाख परिवार के सरश जो है वो कैसे जीवाज विदीद कर रहे होंगे 30 लाख बहुत मान हुआ सामने वाला रिटायर नहीं हुआ रिटायर की तारीक देखके उनको जो है वो प्रमोशन दे दिया गया जो कि उनको उगलाइस करना था पहले एक जो है वो मुबाइल बाता जा रहा है यह कहां का निया है पहले लोग का पेड़ पड़ एक में क्यों कि यह भी छटी प्रमोशन के मुख्यमत्री तो लगातार कह रहे हैं कि वो शक्षा कर्मियों को लेकर लगातार संविधन चील है उनकी मांगों पर उनका लगातार फोकस है आप आप जिस तरह की चीज़े उठा रहे हैं मुख्यमत्री कहने के इन चीज़ों को जरूर देख रहे हैं हमारे मुख्यमत्री ने जब इनकी हर्तार अभी दिसंबन में तेरा दिन हुई थी मुख्यमत्री बलाया थे और बात किये थे अफसासाई तीन युणनबुश है कि मुख्यमत्री की बात निमाने तीन महीं पर रिपोर्ट प्रस्टूट की जाती तो अपनी इस्टिवी उत पर अरे कोई भी कोई भी रिपोर्ट चार्ल लेंड लिक के सरकार को नहीं दे सके यह आईये सब्सक्र की रिपोर्ट ऐसी है क अब इस तरह से अफसरों के बीच में यह तालमिल नहीं होने के कारण इस तरह की समस्याइं उत्पन हो रही है आपने बात बहुत अच्छी कही कि सारे मामले को मुख्य मंतरी बहुत मैज्टीक के देख रहे हैं आप सच है वो देख रहे हैं लेकिन कर कुछ नहीं रहे हैं आप जहां तक प्रसास्तिक अफसर साही की बात है क Спरदेखस्ण सिंग्यदेव जी ने जिस शाहता के इसनमाल सबसे पहले किया था उश्वद था इसराज में प्रशास्तिक आतंकबाद है यहम हम नहीं कह रहे है यह स्वर्की दिलीफ सिंग्युदेव जी ने कहा था और भाई पुरानी कहावत थी की सायाव है कोटवाल अबडर काहेगा इस सरकार ने इस कहावत के मतलग हुरट दिये हैं इसराज में कोटवाल ही डरा हुआ है तो भूसरों को भवान जाने देखिए मन्सा जो है साजन की बड़ी स्पस्थ होनी चाहिए शिर्वस्तों जी ने बात बहु मैंदने खरए उसका मकसद सर्क मिशार को यह हुता है मकसद निकास करना होता तो भारत संचार लिगन निमिटेट कंपुनी है लेकिन अपने अब कंपुनियों को लेक्शच्टाए का बाठने की आप बाठेए शिख्षा करमियों को समीले पहले कर दीजिए करशारियों की म और इस अच्छी बात गई आपकी बात को आगे बढ़ाता हूँ तीवारी जी आप आप कित्ता इतफाक रखते हैं आरपी शिंग जी की बाद से क्याओं आप लंबे समय से यहां पर 36 गड़ में पतरगाईता कर रहे हैं, सरकार और अधिकारियों को आपने बड़े करीब से देखा है, क्या आपने कभी यह जो इस्तिती बनी है, जिस तरह की मैं तो कहूंगा यह विस्पोटक इस्तिती बन रही है, कि लगातार सरकार से करमचारी नराज हो रहा है, अ अपनी मानों को तेश करते हैं, और अपनी माम को लिए दबाव बनाते हैं, और यही समय उपयूक माना भी जाता है, इसलिए ज़्यादार मामों को सरकार अपने राजितिक स्वार्थ हैं या अपने फैदिक नुकसान को देखते वे मानती भी है, परन्तु यह से भी हटके पाती है, जो मानवी एधार कर कुछ लोगों को वेतन विद्धी है या सवस्या हैं, उसको अगर समय समय पर सरकार हल्थ करते रहे, तो यह इस तरह के दबाव एक साथ नहीं पड़ती, बड़ी नाराजगी समय हैं, नहीं दिखती एक साथ, लंबे समय से सत्ता में हैं, एक ह की पालिटी है, तो ऐसी सिखी में जिल्वों की जिनाई मांग है, उनकी जरुवते हैं और संसाधन, परयाप संसाधन है, उसको देखते भी अगर पूरा करें, इस सरकार का दाई तो भी बनती है, कि सरकार अंदर तो गत्वा कुछ जनता के लिए काम करती हैं, उनकी समस्या और इसको हल करने की और अगर बेतर अन्य राज्यों में ऐसे किये जा रहे हैं या और अन्यता ऐसे हो सकते हैं, तो ऐसे रास्ते निकालने की कोशिस होनी चाहिए, तो एक बात दूसरी बात यह है, कि सिख्छा कर्मी को लेकर अपने प्रदेश में एक नवश्यत राज्ज ह यहां पर सिख्छा में वस्ता आपको बेतर करने की सबसे जादा जरूबत है, आदिवासी और पिछला इलाका है, यहां पर सिख्छा की इस्तर पर अभी दर जिस तरह से कुछ सिख्छा के काम हुए हैं, बड़े-बड़े सस्थान तो आए हैं, परन्तु किसी पी देश में विष्भ में भी अन्ही दեսों में सरुदीप खर्च जो होते हैं, वो प्रारम भी प्राइवीक सिख्छा पर खर्च होते हैं, प्राइवीक सिख्छा में सिख्छा पर धांचा तयार करने पर खर्च होते हैं। Science conscious समाइच जो तो हम पर आच्छ सबसे ज़लूरी चीज है जिस तरह रोटी मॉपान की जबुएब तरह शिक्षा की जबुए इस पर सरकार को राजनिती और लाभ और नुकसान के अलावा भी इन चीजों को लेकर ना चाहिए और कि इस सि खेज रिधा काफी अधिकार है सेटब मन्जूर करने और वेचान मानके पूराने सिक्षा कि हैं उनको किस तरह एइज बांगे स्कूरा हो सकते हैं कई सरकार के सामधर उल्जने हैं उन उल्जनों को गतर बैटकर सामाँ से ही अहलत शत्य होएं को सरकार समाथ करेगी अपनी कि आ सिक्षाब का तंब स predicting किक्त वेटल मान देता हैं वागर और अब जो है जर्जाओं के दूर का के लंगा हो गया ऑबAsh पर को इन आए की और इस प्रदेश को बने हो गए हैं 17 साल में इस प्रदेश ने कई अंदोलन देखे कई हर्ताले देखी लेकिन बीचे 14 सालों से जो सरकार है शायद वो नहीं देख पारी है कि इन लोगों की समस्याएं क्या है आखिर कब तक ये सब सीजे सेलेंगी सरकार और अधिकारियों के बी इसके लिए देखते रहें ग्लिप्स.टिन नमस्कार